आज हम यह आपर बना रहे हैं चावल की रेस्पी जिसके लिए मैंने यहापर बासमती चावल लिया था आधी कटोरी जिससे मैंने 5-6 गंदे के लिए दोके भी हो दिया था उसके बाद हमें से पारिक करके पीस लिया है पीसते वे इसमें आपको एक सर्विस्पून पानी डा यहादा हो जाएगा तो यहापर मैंने एक सर्विस्पून पाइंडा की इसको नॉर्मल पीस लिया है ज्यादा मोटर ही रहना चाहिए ऐसा हो जाना चाहिए आपका चावल पीस्टे वे जैसे आपने पानी कभी जादा हो जाता है और वह पतला लगता आपका पेस्ट तो उ बहुत ही अच्छा इसका इक टेक्स्ट रहा हमारे को मिलेकर देखे कितना बढ़िया हमारा यालु का लिएस आया है विल्कुल गाडा-गाडा पीसके हमारा आपका है यह एक आलू है जिसे मैंने पीस लिया है आलू को हमें बिना पानी की पीसना है आलू में हम पानी आड चाबल में दुएसा पानी आड करना है अब चाबल के अंदर हम आलू को एड कर देंगे जो हमने आलू पीसे है जब आए इसमें बाई डालू डालेंगे बाई डालू का बहुत अच्छा टेक्स्टिर आता है मैंने बाई डालू से दो त्म वीडियो बना रखी है कि आप आ और साथी एड़ करेंगे कुछ मसाले, थोड़ा सा हीम, थोड़ा सा खाने वाला मीठा सोडा, बहुत थोड़ा सा डाम नहां में, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा अमचू पौडर, और स्वादन सा नमक. जा रहे आप इन सबको हम अच्रे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीजे आपके अच्रे से मिक्स हो जानी चाहिए, यहां पर हमने मसादों और मिक्स कर लिया है अब इसको हम दो मिनट पेत लेंगे इसमें आप बारी करके लहसुन और प्यास कुछ नहीं जा रहे हैं अब इसको प्रेम नहीं बना रहे हैं आप इसमें जींजर काली केस्ट भी रासकते यहां पर हम इसको बनाने के लिए रहे हैं सरस्व का तेल इसे हमें पका लिया है अब आपको हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लेना है एक कटोरी में पानी लेके आपको ऐसे पानी लगा लेना है अब यहां पर इसके हम छोटे छोटे बॉल्स तोड़ेंगे आपको ऐसे ले लेना है और साइडों में से छोटे छोटे इसके बॉल्स डालने है चारों तरफ आप इसके ऐसे छोटे छोटे बॉल्स डाल दीजिएगा यह देखिए हमने यहां पर छोटे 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 इसकी बॉल्स डाल दीए और यह थोड़ी फूल बे गई है आपको देखी रहोगा कि यह कितनी फूल्स चुकी है अब जब यह थोड़ी से स्थिख जाएंगी तो इसको फटेंगे अब यह सीखने लगे हैं इनको हम फलट लेंगे बढ़िया लग रही है जैसे आप मंगोरी बनाते हैं यह चावल और आलू की हमने अपर बनाई है पकॉडिया इतनी बढ़िया लग रही है देखने में अब जब यह थोड़ी सी करारी हो दाएंगे तो उनको हम उताल लेंगे यह देखिए हमारी चावल और आलू की सॉफ्ट सॉफ्ट और मज़ेदार पकॉडिया तलके तयार हो चुकी है बहुत ही बढ़िया लगता है उनका टेस्ट खाने में देखिए बिल्कुल फोकी फोकी पकॉडिया बनके तयार हुई है आपको देखने से लग रहा होगा इस आप गरम गरम सर्फ कीजिए चट्नी सॉफ के साथ बहुत बढ़िया लगए और बिल्कुल अलग तरे की एक पकॉडिया है देखिए इसी तरह से यहां पर में इसका दूसरा बैच भी डाल दूंगी यहां पर हमारी आलू और चावल से बनने वाली जटपट और चटपट ईसकी बनके तैयार रोस चेह मारी किपन बढ़िया बंके हाई कि कराधियों कमारी नियुद्धी पकाड़ी बनके आई है बहुत जल्दी बनने वाली एक छोटी सी रस्पी तो आप अब लिगया उसल यह जोंतितर कर्कों मुझना कि हो प्रवड़ी